Hello to all my lovely kids, कैसे हो आप लोग? ओ आई नो कि वीडियोस इतना देर देर में आ रही है ना, मुझे पता है कि आप लोग सोच रहे होगे कि पता नहीं ये चैनल कैसा है, मैम कहाँ चली गई हैं एंड ऑल दैट। सो हमेशा की तरह आई एम सो सॉरी बच्चों कि मैं थोड़ा टाइम से कंसिस्टेंट नहीं हो पा रही हूँ और मुझे इस चीज़ का बहुत गिल्ट भी है कि मैं प्रॉमिस करती हूँ लेकिन फिर वो डिले हो जाता है। I am accepting my flaws, I am so sorry for that. So students, जहाँ तक जो भी बच्चे मुझे फॉलो करते हैं या मेरे चैनल को जिन्होंने देखा, वो जानते हैं कि हमारी एक कंटिन्यूस सीरीज़ चल रही है जिसमें मैं अब आपको ये सिखा रही हूँ केमिस्ट्री में कि जो बेसिक चीज़ें हैं like atom, elements, compounds, molecules, ये होते क्या हैं इनिशियल लेवल पर। तो जिसमें से जो प्रीवियस वीडियो थी उसमें मैंने बहुत बेसिक इंट्रोडक्शन दिया था कि एटम्स क्या हैं, एलिमेंट्स क्या हैं, मॉलिक्यूल्स क्या हैं, ठीक है, बहुत डीप में एक नॉलेज प्रोवाइड की थी। तो आज मेघा मैम लाई हैं आपके लिए, आ, उसी से रिलेटेड एक टॉपिक है जो कि बच गया था, दैट इज़ आयन, ठीक है। क्योंकि अब जो अपकमिंग वीडियो आएगी आफ्टर दिस वीडियो, उसमें मैं आपको बताऊंगी बहुत ही सिंपल स्टेप्स में कि कंपाउंड्स बनते कैसे हैं। और ये वीडियो स्पेशली सिक्स टू टेन तक के जो बच्चे हैं ना उनके लिए ज़रूरी है, क्योंकि वो इनिशियल चीज़ें ही नहीं जानते हैं और फिर बाद में बहुत ज़्यादा रिग्रेट करते हैं कि काश मैंने बेसिक सीख लिया होता। तो बेटा प्रीवियस वीडियो का लिंक मैं दे दूंगी, प्लीज़ आप चेक करना। सो देखिए, एक मिनट थर्टी सिक्स सेकेंड्स के बाद मैं वीडियो शुरू कर रही हूँ। मुझे पता है कि थोड़ा बोल दिया है पर थोड़ा इन्फॉर्मेशन देनी ज़रूरी थी। तो देखिए बच्चों, दिस इज़ आयन, ओके। और आज हम बात करेंगे कि आयन्स क्या होते हैं और ये कितने टाइप्स के हैं और साथ में कंपाउंड्स बनाने में कैसे हेल्पफुल हैं। तो मैंने आपको सबसे पहले एटम के बारे में याद दिला देती हूँ। मैंने बोला था कि जो एटम है वो एक्चुअली स्मॉलेस्ट पार्टिकल है किसी भी मैटर का, ठीक है। कोई भी मैटर जो सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल से मिलकर बना है वो एटम होता है। अब हमेशा याद रखिएगा कि एटम एक्चुअल में दो चीज़ों का कॉम्बिनेशन है, ठीक है। The first one is cation and the second one is anion, ठीक है। ये जो Ions होते हैं ना बेटा, ये Ions एक्चुअली में कुछ पार्टिकल्स होते हैं। क्या होते हैं? कुछ पार्टिकल्स जो कि चार्ज्ड होते हैं। अब चार्ज्ड पार्टिकल्स होने का मतलब है कि वो पॉजिटिव भी हो सकते हैं और वो नेगेटिव भी हो सकते हैं, ठीक है। So basically what are ions? Ions are charged particles, they can be positive और नेगेटिव, ठीक। उसके बाद हमेशा याद रखिएगा कि जो पॉजिटिव Ions होते हैं, आई होप विजिबल है, जो पॉजिटिव Ions हैं उनको हम कैटायन बोलते हैं और जो नेगेटिव Ions हैं उनको हम एनायंस बोलते हैं, ठीक है। जब भी इलेक्ट्रॉन्स का लॉस होता है, तभी कैटायन फॉर्म होते हैं and those are positively charged. And जब भी इलेक्ट्रॉन्स का गेन होता है तब एनायन फॉर्म होते हैं and those are negatively charge. अब आप कहोगे कि मैम ये लॉस और गेन कैसे हो रहा है, तो मैं आपको सब कुछ एक वीडियो में नहीं बताऊंगी क्योंकि मैं बहुत ही इनिशियल लेवल से शुरू कर रही हूँ जिससे एक बहुत ही एवरेज बच्चा भी समझ पाए और स्टडीज को प्यार कर पाए। ठीक है, तो जब हमने कैटायन और एनायन को कंबाइन किया तभी हमारे पास एक एटम बना जिसको हमने न्यूट्रल एटम कहा। ठीक है, so always remember that ions are charged particles. ठीक है, और वो पॉजिटिव भी हो सकते हैं, नेगेटिव भी हो सकते हैं। अब अगर मैं बात करती हूँ कि there are certain types of ions, तो उसमें जो पहला टाइप है वो है Monoatomic, दूसरा टाइप है Diatomic, तीसरा टाइप है triatomic and the last is polyatomic. Mono, di, tri, poly. Basically ये जो इनिशियल वर्ड्स है ना, इन्हीं से इनका डेफिनेशन क्लियर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए, आप यहाँ पे देख रहे हो mono, mono means one, mono means one, di means two, tri means three and poly means many. मैं यहाँ लिख देती हूँ one, two, three and here it is, we will write many. तो जब भी मैं Monoatomic की बात करूंगी तो ये ऐसे Ions हैं जहां पर सिर्फ एक एटम होगा। ठीक है, जैसे कि यहां देखिए sodium Na plus and copper Cu plus. ठीक है, यहां पर देखिए चार्ज कितना है, प्लस वन, प्लस वन का चार्ज है दोनों पर, वन वन चार्ज है ना, तो इसीलिए इसको हमने Monoatomic ion बोला। ठीक है, चार्ज देखिए ये पॉजिटिव प्लस वन, ये भी पॉजिटिव प्लस वन। ठीक है, पॉजिटिव है तो क्या है, कैटायन। ठीक, याद रखिएगा monoatomic means charge should be one, अब चाहे वो प्लस हो चाहे वो माइनस हो। अब हम Diatomic देखते हैं। Diatomic देखिए, Diatomic में मैंने एग्जाम्पल लिखे हैं, एक आपको ट्रिक भी बताऊंगी। देखिए मैंने लिखा है O two minus, C A two plus, Z N two plus. तो देखिए ये two minus, two plus, two plus, हर जगह टू टू आ रहा है ना, तो इसीलिए ये Diatomic है। क्या है ये, Diatomic. और माइनस शो कर रहा है एनायन, प्लस शो कर रहा है कैटायन, फिर प्लस शो कर रहा है कैटायन। ठीक है, तो माइनस प्लस तो बात की बात है, पहले आपको चार्ज देखना है कि चार्ज अगर टू है तो Diatomic है, चार्ज अगर वन है तो Monoatomic है। और इसके लिए एक बहुत क्यूट सी ट्रिक है, have no fear of ice cold beer, have no fear of ice cold beer. अगर आपको Diatomic जो Ions हैं उनको याद करने के लिए ट्रिक जाननी है तो आप इसको लर्न कर सकते हैं, जिसमें से कि हैव में H represents hydrogen, N represents nitrogen, F represents fluorine, O represents oxygen, I represents iron, sorry I am so sorry, iodine, C represents chlorine and B represents bromine. ठीक है, so it's a cute trick to understand diatomic ions. देखिए सब में टू टू है ना, इसका मतलब ही यही है। ये देखिए यहाँ पर जो है ना आपके ये एटम्स लिखे हुए हैं, लेकिन जब मैं चार्ज लिख रही हूँ तो चार्ज Diatomic आयन है। अब ट्राई एटॉमिक देखिए, ट्राई एटॉमिक में मैंने एक एग्जाम्पल लिखा है एल्यूमिनियम थ्री प्लस और एक लिखा है ओजोन ओ थ्री। ठीक है, तो ये डाई एट, ये ट्राई एटम है, ठीक है, ओजोन थ्री ओ थ्री, और ट्राई एटॉमिक आयन मतलब कितना चार्ज है, थ्री प्लस चार्ज है, थ्री चार्ज है, थ्री, ठीक है, और प्लस मतलब कैटायन। और जब हम बात करेंगे पॉलीएटॉमिक की, तो पॉलीएटॉमिक में देखिए नाइट्रोजन भी है, ऑक्सीजन भी है, ठीक है, नाइट्रोजन पे कुछ चार्ज है, ऑक्सीजन पे कुछ चार्ज है, लेकिन कंबाइन होके ये एन ओ टू माइनस बना रहे हैं, जिसको हमने नाइट्राइट बोला। ओ एच नेगेटिव, मैनी है ना, many atoms, hydroxide, C O three two minus carbonate, P O four three minus phosphate. तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर basically there is no constraint कि एक एटम ही होगा या दो एटम ही होंगे, यहाँ पर मैनी एटम्स और उनको भी कंबाइन करके एक चार्ज यहाँ पर डेवलप हो रहा है। देखिए यहाँ माइनस, ये जो कंबाइंड चार्ज है ये माइनस वन का है यहाँ पर, फिर यहाँ माइनस वन का है, यहाँ टू नेगेटिव हो गया, यहाँ थ्री नेगेटिव हो गया, ठीक है। तो इसी को हमने बोला Polyatomic Ions. तो ये बहुत ही क्विक और शॉर्ट वीडियो थी। मुझे पता है कि बहुत सारी चीज़ें हो सकता है आपको अभी नहीं क्लियर हो, पर एज you know कि मेरा चैनल सिर्फ इसलिए नहीं है कि मैं वीडियो बना के डालती जाऊँ, मैं बहुत ही रूट लेवल पे काम करूँगी कि कहाँ बच्चों को कौन सी चीज़ नहीं आ रही है, ठीक है। तो हमने आज सीखा कि एटम कैटायन और एनायन को कंबाइन करके मिलते हैं। Ions को हम चार्ज पार्टिकल्स कहते हैं, वो पॉजिटिव भी हैं और नेगेटिव भी। Mono, di, tri, polyatomic charge and ions के बारे में जाना। मोनो मीन्स प्लस वन और minus one, di means plus two और minus two, tri means plus three और minus three, and polyatomic means many charges और atoms. Okay, so I hope, और बच्चों प्लीज आप लोग बिल्कुल भी ना हेजिटेट मत करिएगा, आपको नहीं आ रहा है समझ में तो प्लीज प्लीज कमेंट में पूछिएगा। टिल then मैं बहुत जल्दी वीडियो के साथ आऊंगी। अब मैं बताऊंगी आपको कि कंपाउंड्स कैसे बनाने हैं, ठीक है। Thank you for your patience कि आप लोग अब भी मैम के साथ कनेक्टेड हैं। बाय।